नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक रहेगा Thomas Woodrow Wilson. Woodrow Wilson के प्रशासनिक विचार। वुडरो विल्सन जिनको कि लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है, ऐसे प्रशासनिक विचारक के बारे में आज हम जानेंगे। Thomas Woodrow Wilson. Woodrow Wilson के जो एडमिनिस्ट्रेटिव आइडियाज़ हैं उनमें सबसे इम्पोर्टेंट जो उनका लेख है वो है द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। यह वो लेख है जिसने लोक प्रशासन विषय को एक सैद्धांतिक आधार दिया और उसके स्वतंत्र अध्ययन की शुरुआत इससे मानी जाती है। सबसे पहले देखते हैं वुडरो विल्सन का बैकग्राउंड। वुडरो विल्सन एक raajneetivigyan के प्रोफेसर थे। उनका जन्म यूएसए के वर्जीनिया में हुआ 1856 में। सबसे पहले जब वो स्टडी कर रहे थे और जो उनकी यूजी क्लासेस थी उसके सेकेंड ईयर में जब वो पढ़ रहे थे तब उन्होंने सबसे पहले एक बुक लिखी कांग्रेशनल गवर्नमेंट। 1885 में ये आई। वुडरो विल्सन का जो कांग्रेशनल गवर्नमेंट था ये बाद में उनका पीएचडी का आधार भी बना, स्टडी इन अमेरिकन पॉलिटिक्स। फिर अगले वर्ष ही वो प्रोफेसर के रूप में नियुक्त हुए पॉलिटिकल साइंस के, और इसी वर्ष उन्होंने जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी से पीएचडी किया। 1887 में उनका बहुचर्चित लेख द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आता है, जिसको कि पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली में पब्लिश किया गया था। उसके पश्चात इनकी एक और पुस्तक आती है 1889 में, द स्टेट। फिर ये प्रिंसटन यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष बनते हैं और अमेरिका के एक राज्य के न्यू जर्सी, न्यू जर्सी के गवर्नर बनते हैं 1913 तक। फिर यूएसए के 28वें प्रेसिडेंट, संयुक्त राज्य अमेरिका के 28वें राष्ट्रपति बनते हैं 1913 से लेके 1921 तक। ये वो काल था जब प्रथम विश्व युद्ध इन्होंने यूएसए ने देखा और उस समय यूएसए के प्रेसिडेंट थे वुडरो विल्सन। इनके प्रशासनिक जो विचार थे वो विचार द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन का अध्ययन नामक लेख जो कि जून 1887 में पब्लिश हुआ था पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली के वॉल्यूम सेकंड नंबर सेकंड पर। पहली बार इस लेख में प्रशासन को अलग से वैज्ञानिक रूप से तथा व्यवस्थित रूप से स्टडी करने पर बल दिया और वुडरो विल्सन ने स्टूडेंट्स में रुचि पैदा करने हेतु न केवल लेख प्रकाशित करवाए, बल्कि लोक प्रशासन को या प्रशासन को बहुत ज़्यादा लोकप्रियता दिलाने के लिए इन्होंने अपना जो जितना भी ज्ञान था वो उनके समक्ष रखा भी, ताकि प्रशासन का स्वतंत्र रूप से वैज्ञानिक अध्ययन हो। और सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ थी वो थी कि अमेरिका में उस समय जो सरकारी कामों में अनियमितताएं चल रही थी, उस पर उन्होंने कहा कि सरकार चलाने की प्रक्रिया का विश्लेषणात्मक अध्ययन होना चाहिए और सरकार कैसे चलेगी इस चीज़ पर हमें ध्यान देना चाहिए। ये जो लेख था, आर्टिकल था, ये पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली में प्रकाशित हुआ, जिस इस पत्रिका का प्रकाशन 1886 से शुरू हुआ था। एकेडमी ऑफ पॉलिटिकल साइंस ने इसका प्रकाशन शुरू किया था। जो ये आर्टिकल था द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जिसके पब्लिकेशन के साथ लोक प्रशासन की एक स्वतंत्र विषय के रूप में शुरुआत मानी जाती है, उस आर्टिकल को विल्सन बहुत ही कमज़ोर रचना मानते थे और खुद ये चाहते थे कि ये छपे ही नहीं, लेकिन उनके इसी लेख ने इनको बहुत पॉपुलैरिटी दिलवाई। इससे पहले, इस लेख के छपने से पहले इस लेख को दो ड्राफ्ट के रूप में प्रस्तुत किया गया था पहले, लेकिन ये छपे नहीं थे। पहले का नाम था नोट्स ऑन एडमिनिस्ट्रेशन, ये ड्राफ्ट फर्स्ट था, और दूसरे का नाम था द आर्ट ऑफ गवर्नमेंट, ये ड्राफ्ट सेकंड था। जब फाइनली ये पीएसक्यू में यानी पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली में आया, तब इसका नाम हो गया द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ एक चीज़ इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वर्ड नहीं है, और ये कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं में पूछा जा सकता है कि यहाँ पर पब्लिक वर्ड नहीं है, द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है। ये आलेख यहाँ पर पब्लिश होने से पहले न्यूयॉर्क स्थित इतिहास एवं raajneetivigyan संघ इथाका में पढ़ा गया था। That is also an important question. कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। वुडरो विल्सन जो कि raajneetivigyan के प्रोफेसर थे और इसके साथ साथ वो एक लॉयर थे, a lawyer trained at the University of Virginia, learn political economy at John Hopkins University. Woodrow Wilson वो व्यक्तित्व थे जिन्होंने 8 जनवरी 1918 को 14 सूत्रीय सिद्धांत दिए। इन्होंने अपने जीवन काल में आठ बुक्स लिखी और बहुत सारे लेख लिखे। आठ बुक्स में से एक कांग्रेशनल गवर्नमेंट अठारह सौ पचासी में, द स्टेट अठारह सौ नवासी में, डिवीजन एंड रीयूनियन अठारह सौ तिरानवे में, an old master and other political essays, mere literature and other essays, George Washington अठारह सौ छियानवे में, a history of American people और constitutional government in the United States 1908। ये इनकी कुछ बुक्स हैं जिसमें से कांग्रेशनल गवर्नमेंट और द स्टेट ये दो वेरी फेमस हैं। ये यूएसए के ट्वेंटी एट्थ प्रेसिडेंट थे और इन्होंने राष्ट्र संघ जो कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जन्मा था उसके फाउंडर के रूप में बहुत प्रमुख भूमिका निभाई थी और इनको शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था वर्ष 1919 का, लेकिन एक वर्ष बाद मिला था इनको 1920 में। और जो वर्साई की संधि थी जो जर्मनी के साथ, उसके लिए इनको ये नोबेल पीस प्राइज दिया गया था 1920 में, लेकिन वर्ष 1919 का नोबेल पुरस्कार ये था। थॉमस वुडरो विल्सन को राजनीति प्रशासन द्विभाजन के लिए जाना जाता है। राजनीति प्रशासन द्विभाजन यानी इसको विल्सोनियन डाइकोटमी भी कहते हैं। राजनीति प्रशासन द्विभाजन यानी राजनीति को प्रशासन से अलग करके देखना, इसके ये जनक माने जाते हैं। जब लोक प्रशासन का जो विषय का सिद्धांत जो प्रथम काल था उसके विकास का, उसमें तीन ऐसे विचारक हुए हैं। एक वुडरो विल्सन थे, उसके बाद प्रोफेसर गुडनो थे और उसके बाद एल डी वाइट थे, जिन्होंने राजनीति और प्रशासन के अलगाव की बात कही है। उन्होंने कहा कि पॉलिटिक्स का एरिया अलग है और एडमिनिस्ट्रेशन का एरिया अलग है। Politics is related to policy making, यानी ये नीति निर्माण से संबंधित है, तथा एडमिनिस्ट्रेशन है वो पॉलिसी के इम्प्लीमेंटेशन से संबंधित है। यानी राजनीति नीतियां बनाने का काम करती है और प्रशासन नीतियों को क्रियान्वित करने का काम करता है। तो ये पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटमी है जो कि हमें विल्सन के विचारों में देखने को मिलती है। उनका जो आर्टिकल था द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, उसमें सबसे पहले इन्होंने बताया कि हमें प्रशासनिक अध्ययनों की आवश्यकता क्यों है। तो इन्होंने सबसे पहले ये कहा कि उन्नीस सौ उन्नीसवीं शताब्दी से पहले क्या होता था कि जनसंख्या थोड़ी थी और इतने काम नहीं होते थे सरकार के पास कि हमें बहुत ज़्यादा कुछ करना पड़े। लेकिन बाद में राज्य के कार्यों में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई और सरकार नामक जो संस्था थी उसमें बहुत बहुत ज़्यादा विकास हुए। और इस विकास के फलस्वरूप हमें क्या करना पड़ रहा है, हमें राजनीति को प्रशासन से अलग करना पड़ रहा है। यानी प्रशासन एक अलग चीज़ है, राजनीति का क्षेत्र अलग क्षेत्र है। और उन्होंने सरकारी कार्यक्रमों में सुधार की आवश्यकता पर बल दिया और इकोनॉमी एफिशिएंसी पर बहुत ज़्यादा बल दिया। यानी ये मैनेजमेंट का जो एलिमेंट होता है थ्री ईज का, वो विल्सन ने सबसे पहले अमेरिकी लोक प्रशासन में डालने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि सरकारों में सुधार की आवश्यकता है और ये सुधार कहाँ होने चाहिए, उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर में किया जाना जरूरी है। यानी सरकारों को सुधारना है तो सबसे पहले प्रशासनिक सुधार करने होंगे। फिर उन्होंने अपना जो प्रशासन का न्यूट्रलिटी का जो कॉन्सेप्ट था, यानी प्रशासन में तटस्थता का दृष्टिकोण, वुडरो विल्सन पहले विचारक हैं जो तटस्थ नौकरशाही की या तटस्थ प्रशासन की बात करते हैं। तो न्यूट्रलिटी का जो कॉन्सेप्ट था ये इन <coughs> इन्होंने यूरोप से यूरोप से यूएसए में लाने की बात कही है। यानी यूरोप से यूएसए में न्यूट्रलिटी का कॉन्सेप्ट ये लेकर आए। प्रशासन में तटस्थता का जो सिद्धांत था वो यूरोप से इन्होंने लिया था। इन्होंने ये कहा कि किसी भी देश के पास जो न्यूनतम संसाधन होते हैं उनसे हम अधिकतम एफिशिएंसी कैसे हासिल कर सकते हैं और इसके लिए जो हमें सिद्धांत बनाने पड़ेंगे वो सिद्धांत हमारे यूनिवर्सल होने चाहिए। वुडरो विल्सन की जो इंस्पिरेशन थी वो मेनली तीन सोर्सेज से मानी जाती है। वोल्टर बेजहोट जो कि ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट थे और राजनीतिक विश्लेषक थे, द इंग्लिश कॉन्स्टिट्यूशन 1867 के लेखक। एक तो बेजहोट के विचारों से विल्सन बहुत प्रभावित थे, एडमंड बर्क के विचारों का उन पर प्रभाव था और एक Richard T Ely, Richard Theodore Ely जो कि जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, उनके जो व्याख्यान थे जिनको रिचर्ड व्याख्यान कहा जाता है, उनको सुनने में विल्सन बड़ी दिलचस्पी दिखाते हैं। तो खुद रिचर्ड ने ऐसा लिखा है कि जब मैं बोलता था व्याख्यान में तो मुझे विल्सन में एक चिंगारी नज़र आती थी कि जब भी बोलता था मैं तो मुझे विल्सन में ऐसे दिखता था कि ये, ये कुछ करेंगे। तो जो प्रशासनिक अध्ययनों की जो शुरुआत थी विल्सन में, उसका स्रोत रिचर्ड टी एल आई के वो लेक्चर सीरीज थी, रिचर्ड लेक्चर, रिचर्ड व्याख्यान उनको कहा जाता है। सबसे इम्पोर्टेंट जो इफेक्ट पड़ा था वो विल्सन पर रिचर्ड थियोडोर एलाई का था। कुछ इम्पोर्टेंट टेक्स्ट है जो कि बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से। ये वेरी फेमस आर्टिकल जिसकी वजह से लोक प्रशासन की स्वतंत्र विषय के रूप में शुरुआत मानी जाती है। सबसे पहले विल्सन ने प्रशासन के विज्ञान की बात की है। उन्होंने कहा है the science of administration is the latest fruit of that study of the science of politics which was begun some 2200 years ago. उन्होंने कहा raajneetivigyan विषय 2200 वर्ष पूर्व जिसकी शुरुआत हुई थी, उसका सबसे ताज़ा फल जो है वो है प्रशासन का विज्ञान। यानी प्रशासन raajneetivigyan का सबसे ताज़ा फल है। It is a birth of our own century, almost of own generation. ये यानी हमारी नवीनतम पीढ़ी का जो हमें दिखाई दे रही है उसमें प्रशासन सबसे नवीनतम फल है जो raajneetivigyan ने हमें दिया है। एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में ये क्या कहते हैं कि ये गवर्नमेंट का सबसे प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देने वाला भाग है। Administration is the most obvious part of government, it is government in action. ये वास्तव में काम करने वाली सरकार है। It is the executive, the operative, the most visible side of government. यानी सरकार का सबसे प्रत्यक्ष भाग जो हमें दिखाई देता है वो है प्रशासन, और ये इतना ही पुराना है जितनी कि हमारी सरकार पुरानी है। एक स्टेटमेंट वो देते हैं, it is getting to be harder to run a constitution than to frame one. Very famous है कि संविधान को बनाने की अपेक्षा संविधान को चलाना बहुत कठिन है। एक स्टेटमेंट वो देते हैं, the field of administration is a field of business. प्रशासन का क्षेत्र व्यापार का क्षेत्र है। It is removed from the hurry and strife of politics. यानी प्रशासन राजनीति की जल्दीबाजी हड़बड़ी से दूर है। प्रशासन का क्षेत्र व्यापार के क्षेत्र के समान है। एक स्टेटमेंट वो ये देते हैं कि प्रशासनिक प्रश्न राजनीतिक प्रश्न नहीं होते।
Although politics sets the task for administration, हालांकि राजनीति प्रशासन के लिए कार्य निर्धारित करती है, but it should not be suffered to manipulate its offices. लेकिन प्रशासन के जो कार्यालय हैं उनमें हस्तक्षेप राजनीति को नहीं करना चाहिए। एक लोक प्रशासन की परिभाषा इन्होंने दी है, public administration is detailed and systematic execution of public law, यानी लोक प्रशासन सार्वजनिक कानून का विस्तृत और व्यवस्थित क्रियान्वयन है। Every particular application of general law is an act of administration. और विल्सन ने तुलनात्मक अध्ययनों पर बल दिया है। Without comparative studies in government, we cannot rid ourselves of the misconception that administration stands upon an essentially different basis in a democratic state from that on which it stands in a non-democratic state. तो ये some, some text from the study of administration जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। विल्सन ने जो कंपैरेटिव स्टडी किया था वो उसकी शुरुआत लोक प्रशासन में विल्सन से मानी जाती है। तुलनात्मक अध्ययनों की शुरुआत लोक प्रशासन में विल्सन ने की थी। हालांकि तुलनात्मक लोक प्रशासन के जनक के रूप में हम रिग्स को मानते हैं, लेकिन जो स्टडी की थी वो विल्सन ने स्टडी की थी। विल्सन ने कहा था कि हमें किसी भी चीज़ को सापेक्षिक रूप से देखना चाहिए और हमें तुलनात्मक अध्ययनों पर बल देना चाहिए। इसके लिए विल्सन कहते हैं, If I see a murderous fellow sharpening the knife cleverly, I can borrow his way of sharpening knife without borrowing his probable intention to commit murder with it. यानी अगर मैं किसी खूनी को चाकू की धार तेज करते हुए देखूं तो मैं उस खूनी के संभावित उद्देश्य को ग्रहण किए बगैर, यानी कोई भी खूनी है तो वो जिस उद्देश्य के लिए चाकू की धार तेज कर रहा है उसको ग्रहण किए बगैर उससे चाकू की धार तेज करना तो सीख सकता हूं। ये उन्होंने बोला कि हम किसी भी देश की प्रशासनिक व्यवस्था की स्टडी करते समय उसको हम, हम अगर सही अर्थों में नहीं लागू कर पाए फिर भी हम उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो उन्होंने अमेरिका और यूरोप, यूरोप की अच्छी चीज़ों को अमेरिका के प्रशासन में वो डालना चाहते थे। उन्होंने ये कहा था कि प्रशासनिक प्रौद्योगिकी का निर्यात भी आवश्यक हो जाता है अगर हम तुलनात्मक अध्ययनों की बात करते हैं। उन्होंने राजनीतिक सुधारों और प्रशासनिक पुनर्गठन पर भी बल दिया, क्योंकि उस समय अमेरिका में जो सरकार का, जो प्रशासन का जो माहौल था वो अच्छा नहीं था। उससे पिछले दशक में लूट सिस्टम के अगेंस्ट में वहाँ पर बहुत सारे आंदोलन चले थे, तो उन्होंने तुलनात्मक अध्ययनों से सुधार की अपेक्षा की थी। लोक प्रशासन की परिभाषा के रूप में कानून को विस्तृत और क्रमबद्ध रूप से क्रियान्वित करने वाला बताते हैं और वे कहते हैं प्रशासन वास्तविक स्तर पर काम करती हुई सरकार है, यानी गवर्नमेंट इन एक्शन। उनके कुछ स्टेटमेंट जो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं इंग्लिश में, संविधान बनाना आसान है और उसको चलाना बहुत ही कठिन है। उन्होंने प्रशासनिक सिद्धांतों के विकास पर बहुत अधिक बल दिया है। उन्होंने कहा था सार्वभौमिक सिद्धांत डेवलप करने चाहिए ताकि सरकारों में और विशेषकर प्रशासनिक प्रक्रियाओं में सुधार हो सके। प्रशासन को सरकार का सबसे प्रत्यक्ष अंग माना है, यानी ये अगर ये गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है तो administration is the most visible part, administration is the most visible part of the government. ये अपने आप में सरकार है, प्रशासन स्वयं अपने आप में सरकार है। ये सबसे ज़्यादा स्पष्ट और परिचालित पक्ष माना है विल्सन ने। पृथक्करण का मत, राजनीति प्रशासन द्विभाजन। एक मत तो ये है कि राजनीति को प्रशासन से अलग माना जाता है। फिर एक दूसरा मत ये ऐसा भी है जो कि बाद के विचारकों में देखने को मिलता है। उन्होंने वापस से ये कहा कि राजनीति से प्रशासन कभी अलग हो ही नहीं सकता। लेकिन ये पृथक्करण का मत क्यों आया? क्योंकि उस समय अमेरिकी पैटर्नोज की जो सिस्टम चल रहा था वहाँ पर उसका विरोध हो रहा था और लूट प्रणाली विरोधी आंदोलन जो था, पेंडल्टन एक्ट बनाया गया था, उसके बाद का ये परिणाम है कि सेपरेशन ऑफ पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन यानी पृथक्करण का, अलगाव का, द्विभाजन का सिद्धांत तभी आया। इसको विल्सोनियन डाइकोटमी कहते हैं। इसमें ऐसा माना गया कि प्रशासन राजनीति के क्षेत्र से बाहर है। पहले क्या माना जाता था कि ये इसके अंदर ही आता है, लेकिन बाद में ये माना गया कि एडमिनिस्ट्रेशन ये है वो पॉलिटिक, पॉलिटिक्स से बाहर है। प्रशासनिक प्रश्न राजनीतिक प्रश्न नहीं है। लेकिन उसी, ए, परिप्रेक्ष्य में बाद में विल्सन ने ये कहा था, विल्सन रोट इट्स यानी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की जो आधारशिला है, इसके फाउंडेशन है, वो बहुत गहरे हैं और स्थायी हैं, राजनीति से जुड़े हुए हैं। तो विल्सन ने बाद में ऐसे विचार व्यक्त किए थे कि राजनीति से प्रशासन संबद्ध है, लेकिन दो, जो स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन नामक आर्टिकल था उसमें थॉमस वुडरो विल्सन ने पॉलिटिक्स एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटमी प्रेजेंट की थी, यानी राजनीति प्रशासन द्विभाजन। उन्होंने कहा था नीति निर्माण एक राजनीतिक कार्य है, जबकि प्रशासन नीति का क्रियान्वयन करने वाला होता है। प्रशासन का क्षेत्र व्यापक है, व्यापार के जैसा है ये, और यह राजनीति की हड़बड़ी तथा कलह से पृथक होता है। यानी राजनीति का काम जो होता है वो होता है कि जो अमूर्त संकल्पनाएं, अवधारणाएं होती है उनको समझाना, जबकि प्रशासन का काम ये होता है कि काम कैसे होगा, कोई काम होगा तो वो कैसे होगा, इस चीज़ को कौन डिसाइड करता है, इस चीज़ को प्रशासन डिसाइड करता है। तो ये कहा था Woodrow Wilson ने। जनमत के प्रभाव के बारे में Woodrow Wilson ने ये कहा था कि जनमत का प्रभाव संतुलित होना चाहिए। जनमत के प्रभाव पर भी Woodrow Wilson ने अपने विचार व्यक्त किए हैं और उन्होंने ये भी कहा था कि सिविल सर्विस और ब्यूरोक्रेसी है उसको ट्रेनिंग मिलनी चाहिए। उसने उन्होंने प्रशिक्षण पर बहुत बल दिया है और वो पहले विचारक थे जिन्होंने ये बोला कि नौकरशाही तटस्थ होनी चाहिए, यानी एक तटस्थ प्रशासन पर वो अपने विचार व्यक्त करते हैं। अगर हम Woodrow Wilson के योगदान को देखना चाहें तो उन्होंने जो शुरुआत की थी प्रशासन को व्यवस्थित रूप से स्टडी करने के लिए, प्रशासन का व्यवस्थित और वैज्ञानिक अध्ययन सबसे पहले Woodrow Wilson ने स्टार्ट किया था। उन्होंने सबसे पहले प्रशासन को विज्ञान माना था, प्रशासन को विज्ञान मानने की वकालत की थी। उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन की विशेष प्रकृति पर बल दिया था और उन्होंने ऐसा कहा था कि एडमिनिस्ट्रेशन है वो पॉलिटिक्स से अलग होता है। उन्होंने सरकारी कार्यों में कुशलता, प्रबंध जैसी तकनीकों पर को लागू करने पर बल दिया था और उनकी एक नेचुरल टेंडेंसी थी कि वो प्राइवेट और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेट करते थे एडमिनिस्ट्रेशन को, और उन्होंने प्रशासन में कंपैरेटिव स्टडी पर बल दिया था। यानी उन्होंने राजनीतिक सुधार, प्रशासनिक पुनर्गठन, प्रशासनिक प्रौद्योगिकी का निर्यात, सरकारी कामों में कुशलता, कार्यकुशलता, सिद्धांत बनाने, प्रबंध जैसी तकनीक लागू करने, इस प्रकार के योगदान से सबको लाभान्वित किया। Woodrow Wilson की भी आलोचना की जाती है, तो आलोचना में उन्होंने ये बताते हैं कि जो विभाजन प्रस्तुत किया है Woodrow Wilson ने, ये विभाजन उलझन भरा है। यानी एक तरफ तो वो कहते हैं कि पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन अलग-अलग है, पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन अलग-अलग है, लेकिन बाद में वे ये भी कह रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन है वो डीपली रूटेड है पॉलिटिक्स से, तो उसमें थोड़ा सा विभाजन उलझन भरा दिखाई देता है। जो लेख है द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, उस लेख में विचार वुडरो विल्सन के विचारों को अस्पष्ट होने का आरोप भी झेलना पड़ा है। कहते हैं कुछ विचारक कि उन्होंने नीति निर्माण के रूप में राजनीति को तथा नीति क्रियान्वयन के रूप में प्रशासन को व्यक्त किया है, लेकिन उनका ये द्विभाजन का विचार है वो अस्पष्ट है और उसके आपस में ही दिक्कत हो रही है। यानी जब हम पूरे लेख को पढ़ते हैं तो उसके कुछ विचार हमें अस्पष्ट लगते हैं, लेकिन हमें संदर्भों का ध्यान रखना चाहिए। वॉन रिपर नामक विचारक तो विल्सन को लोक प्रशासन का जनक भी नहीं मानते। वो ये कहते हैं कि विल्सन का study, the study of administration और खुद विल्सन ये लोक प्रशासन के जनक नहीं है। प्रशासन को व्यापार मानने पर रिचर्ड स्टिलमैन कहते हैं कि प्रशासन को व्यापार मानना और उसी परिप्रेक्ष्य में सिविल सेवकों को संवैधानिक सत्ता के प्रति उत्तरदायी मानना, ये दोनों विरोधाभासी बातें हैं। यानी प्रशासन को हम प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन की तरह व्यापार मान रहे हैं और उन्हीं सिविल सेवकों को हम संवैधानिक सत्ता के प्रति उत्तरदायी बताते हैं, जो कि विरोधाभासी है। विल्सन का जो राजनीतिक दृष्टिकोण और उनका जो प्रशासनिक क्षेत्र में जो योगदान है वो बड़ा अद्भुत है। उनकी दूरदर्शिता के बारे में ऐसा कहा जाता है कि मैं उस कार्य में विफल होना पसंद करूंगा जो कि आखिर में सफल होगा, बजाय उस कार्य में सफल होने के जो आखिर में विफल होगा। इस क्लास में विल्सन के जो प्रशासनिक विचार हैं उनके बारे में चर्चा की गई है। थॉमस वुडरो विल्सन पहले विचारक थे जिन्होंने लोक प्रशासन को एक स्वतंत्र अध्ययन के रूप में यूएसए में शुरू किया। उन्होंने न केवल विद्यार्थियों में रुचि जागृत की बल्कि इसे यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ाए जाने पर बल दिया। उनके इस योगदान को सबसे बड़ा योगदान माना जाता है लोक प्रशासन के विषय के स्वतंत्र अध्ययन के रूप में या लोक प्रशासन अनुशासन के जनक के रूप में। तो ये विल्सन के आज के प्रशासनिक विचार थे। धन्यवाद।